Hello and welcome to my YouTube channel. मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं टमाटर की चटनी बना रही हूँ। बहुत ही स्पेशली व्रत के लिए बना रही हूँ। तो उसके लिए क्या क्या प्रिपेयर करना है देखिए। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालना है और टमाटर को इस तरह से अलट पलट करके उसको सेकना है। तो मैंने पाँच छः टमाटर को बीच से काट के इस तरह से तल लिया है। तलने से क्या होता है ना, अच्छी तरह से सेक लेने से वो टमाटर का जो छिलका है वो आसानी से निकल भी जाता है और तलने के बाद इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो जला के भी कर सकते हैं। तो इस तरह से बनाइएगा तो बहुत ही अच्छा लगता है। ये व्रत के लिए मैंने बनाया था स्पेशली। तो इस तरह से इसको अलट पलट करके मैंने इसको सेक लिया है और सेकने के बाद इसका छिलका बहुत आसानी से निकल जाता है और स्पेशली इसमें ज़्यादा कुछ मसाले नहीं पड़ेंगे और व्रत के लिए बहुत ही सिंपल तरीक़ा से मैंने बनाया है। तो इस तरह से अलट पलट देखिए कितनी अच्छी तरह से सेक गया है। बस इसी स्टेज में मैं इसको निकाल लूँगी और देखिए ये सीख जाने के बाद इस तरह से हो जाता है। और आप इसके लिए प्याज व्याज कुछ प्रिपेयर कर लीजिए। आपको प्याज पसंद है तो प्याज डाल लीजिए, नॉर्मली आप इसको नमक वमक के हल्दी के साथ भी आप इसको बना सकते हैं। और देखिए मैंने छिलका इस तरह से निकाल लिया है और ये छिलका बहुत आसानी से ठंडा होने पर निकल जाता है। और इसमें कुछ मिर्ची है, अदरक को मैंने क्रश करके डाला है और थोड़ा सा प्याज डाला है। आपको अगर अदरक आप नहीं खाते हैं व्रत में तो अदरक आप स्किप कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा प्याज डाला है, मिर्ची आपको जितना चाहिए और नमक है। तो नॉर्मल नमक भी आप डाल सकते हैं या फिर व्रत वाला जो सेंधा नमक आता है वो भी आप डाल सकते हैं। तो और थोड़ा सा अदरक, मिर्ची आप बच्चों अगर नहीं खाते हैं तो मैं मिर्ची स्किप कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें काली मिर्च डाल सकते हैं हरी मिर्च के बदले में। तो इस तरह से इसको अच्छी तरह से मैश कर लीजिए। आप चाहें तो चम्मच से कर सकते हैं या फिर हाथ से। मैंने थोड़ा सा हाथ से ही चम्मच से ही किया क्योंकि गर्म था। तो इसी तरह से बनाइए और इसका लुत्फ़ उठाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी वीडियो आपको सबको कैसी लगती है। लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video, bye.